आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हेमोसायनीन is a red-colored respiratory pigment present in the blood of mollusca बोला गया है कि जो हेमोसायनीन पाया जाता है mollusca के blood में वो red-color का respiratory pigment carry करता है लेकिन अगर हम लोग बात करें हेमोसायनीन का तो first of all यह जिससे बना हुआ है वो है पॉपर यूनिट से और पॉपर यूनिट जो है वो provide करते है in a respiratory substance blue color इसे लिए mollusca का blood जब oxygenated form में रहता है oxygenated form यानि जब उसके blood में oxygen mix रहता है तब वो दिखाई देता है as a blue color लेकिन जब यही blood deoxygenated form में रहता है deoxygenated form यानि की जब CO2 dissolve रहता है तो यह color जो होता है वो उड़ जाता है और यह बन जाता है colorless इसका मतलब है कि जो hemosyoning है वो carry करता है blue color का pigment जो की होता है due to the presence of respiratory pigment जो की copper से बना हुआ रहता है और जो यहाँ पे respiratory pigment red color का बात किया गया है वो humans में पाए जाते है या फिर mammals में पाए जाते है जिसको hemoglobin के नाम से जाना जाता है इसलिए जो hemosyoning का यहाँ पे लिखा हुआ है यह बिलकुल भी false statement हो जाएगा क्योंकि यह blue color का pigment जो है वो provide होता है in the blood और hemoglobin ही ऐसा है जो की red color का pigment involve करता है blood में और यह molluska में नहीं पाए जाते हैं इंस्टेद यह mammal, amphibians और बाखी सब में पाए जाते हैं Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज यह download करे doubtnet आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 पर